कि अब देखो मैं एक फोन में recording伊 स्टार्ट करता हूं और तुम ध्यान से सुनना की यहां पर क्या बोल रहा है ठीक है हो जैसे मेंने ओर पर क्या रिकॉर्डिंग पर स्टार्ट किया है तो तुम देख सकते हो कि यहां पर call recording जो है वो नहीं आ रहा है अब वो sound नहीं आ रहा है बिल्कुल चुप-चाप से यह recording हो रहा है हाई गाईस स्वाथ करता हूं तुम्हारा फिर से एक brand new video में तो आज के इस video में तुम जानने वाले हो how to call recording without announcement यानि कि जब तुम अपनी फोन से किसी को call करते हो गूगल डैलर से और तुम उस call को record करते हो तो सामने वाले को को एक sound चुना देता है this call is now being recorded तो सामने वाले को पता लग जाता है कि तुम ने जो है recording start कर दिया मैं तुम के एक example दिखाता हूं तुम देखो यहां पर दो फोन है और मैं जैसी एक फोन से मैंने दूसरी फोन हो call किया है और देखो मैंने यहां पर और दूसरे बंदे को पता लग क्या है कि तुम ने उसको call recording start कर दिया है तो तुम इसको stop कैसे कर सकते हो कैसे तुम इसको disable कर सकते हो तो इस वीडियो मैं जो है तुम को करके दिखाने वाला हूं जो वीडियो को start करते हैं बट उससे पहले अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटा फट से वीडियो को लाइक कर दो और अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर दबा देना तो आज आओ इस पूरे प्रोसेस को समझते हैं step by step तो वाइस तुमको अपने phone में call recording announcement को stop करने के लिए एक application को install करना होगा अब यह कौन सा application है तो आज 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 इसको install करते हैं simply से तुम अपने play store पे आ जाओ और यहां पर search करो ttslex जैसे search करोगे तो यह है application और simply से इसको तुम जो install कर लिया है अब तुमको इसको open नहीं करना है अब तुम इसको close कर दो ठीक है यह install हो चुका है अब simply से तुमको क्या करना है अपने phone के settings कंदर आना है जैसे ही आओगे तो last में जाओ और तुम यहां धूंड़ो एक option accessibility का ठीक है जैसे accessibility मिल जा है इसके अंदर आ जाओ और यहां पर तुमको एक option मिलेगा text speech का ठीक है तो simply से इसके अंदर आ जाओ और यहां पर आओगे तुमको एक option मिलेगा preferred engine का जैसे ही तुम इसके अंदर आओगे तो देखो यहां पर by default जो है Google डाइलर रहा है और second में वो देख रहा है जो अभी हमने download किया था TTSLEX तो simply से तुम इसको select कर लो और यहां पर एक pop-up आएगा तो यहां पर इसको okay कर दो ठीक है अब simply से इसको close कर दो अब इसका भी काम खतम हो गया है अब एक और काम बच गया है जिसको हम यहां पर finalize कर लेते हैं तो फिर से phone के settings के अंदर आ जाओ और यहां पर तुमको जाना है last में और तुमको apps के अंदर आना है ठीक है अब जाको तुम Realme, MI का या फिर Samsung का जो भी phone use कर रहे हो हो सकता है तुमारे phone में option का नाम कुछ different हो बट तुम जो है process को समझो इसी process को बस तुमको follow करना है ठीक है तो यहां पर मेरे में लिखा है apps and notification तो simply सिसके अंदर आ जाओ और यहां पर all apps को जो है open कर लो अब तुमको यहां पर ढूंडना है phone वाला app ठीक है तो देखो यहां पर मैंने ढूंड नीचे आया मैं नीचे आया ठीक है और यहां पर तुमको दिख रहा है तो phone ठीक है जैस से पहले कि तुमने जितना भी recently call किया होगा चाहे तुमारा miss call dial call या receive call वो सारा जो है delete हो जाएगा save number delete नहीं होगा बट जो भी call locks होता है वो सारा delete हो जाएगा पहले ही मैं एक बात clear कर देना चाहता हूं ठीक है अगर कोई ऐसा number है तो तुम उसको link के कहीं पर रख लो या screenshot ले लो क्योंकि वो उड़ जाएगा भी यहां पर जो भी करने वाले हो ठीक है तो simply से तुमको clear catch कर देना है और अपना clear storage कर देना है या clear data कर देना है जैसे कर दोगे that's it अब कुछ नहीं करना है simply से तुम इसको close कर दो और उसके बाद अब फिर से हम जो है एक बार check करते है कि मेरा call जो है record करने पर जो sound था वो sound आ रहा है या फिर नहीं तो देखो मैंने फिर से जो है पर calling अब तो मैरे call लग में तो कोई number दिख नहीं रहा है दिख सकतो कि सारा number है डिलिट हो गया है अब मैं contact में जाके फिर से यहां पर number ढूंड के इसको call करता हूँ तो मैं contact पर आया है और फिर से देखो मैंने यहां पर call किया है दो calling bell भी जा रहा है अब मैं receive करता हूँ देखो मैंने receive भी कर लिया गाइस और यहां पर जो है मैंने थोड़ा सा mute करकर रखा है क्योंकि मेरा जो है caller tune में गाना लगा हुए ठीक है जो कि मैं यहां पर गाना play नहीं कर सकता तो इसलिए मैंने mute करके रखा हुआ है अब देखो यहां पर ring बगरा सब कुछ हो रहा है and जैसे ही मैंने यहां पर call recording पर start किया है तो guys तुम देख सकते हो कि यहां पर call recording जो है वो नहीं आ रहा है या वो sound नहीं आ रहा है बिल्कुल चुप चाप से recording हो रहा है और मुझे हो गया है तो इसी तरीके से तुम अब कोई भी brand को phone यूज करते हो इसी process को follow करके तुम जो है call recording announcement को जो है off कर सकते हो disable कर सकते हो I hope कि यह वीडियो तुमको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों के शायर करना मत बू कोई भी doubt है suggestion है कोई सवाल है तो नीचे comment कर देना 100% ट्राइ करोंगा तुम्हारे comment के reply करने का और अगर तुम्हारा कोई genuine सवाल हुआ तो तुम्हारे उपर एक dedicated video भी लेकर आ जाओंगा और कैसी तुम्हारे लिए और दो यहां पर वीडियो का link दे रहा हूं जो भी तुम को जाने उसते click करो and enjoy करो